हुआ। ये देखिए भाई किस प्रकार से मारने की कोशिश भी की गई है भाई। ये
तीन चार गाड़ियों में बंदे लेकर आया और हम पर वार कर आते ही वार करने लगा।
हम्म। राम राम सारे भाई है ना। भाई अभी भट्टू तहसील के गदड़ी गांव के अंदर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक बहुत बड़ी घटना हो चुकी है। घटना की डिटेल भी आपको दूंगा। सबसे पहले जो मेन मुद्दा ये है कि भाई कुछ लोग आते हैं, घर के अंदर घुसते हैं और किस प्रकार से मार कूट कर कर जो एक जो है महिला को या एक लड़की को लेकर चले जाते हैं। आखिर वो महिला कौन थी वो बताता हूँ। वो घर की बेटी है। कुछ महीने पहले जो उसने यहाँ से लव मैरिज की थी, शादी की थी लगभग तीन चार महीने पहले। और होता क्या है कि उसके बाद जो है अपनी रजामंदी से वो घर में आती है, लगभग एक महीने से घर में रह रही थी। और उसके बाद क्या कहते हैं कि जो उसके ससुराल पक्ष जहाँ पर शादी की वो लोग आते हैं, ज़बरदस्ती उसको लेके चले जाते हैं। मामला ये है, पूरी डिटेल तो घर के परिवार वाले कहेंगे। उससे पहले यही कह रहा हूँ कि तोड़ फोड़ इस प्रकार से होती है। यहाँ पर एक बाइक थी, बाइक देख सकते हैं, बाइक पर आते ही जो है गाड़ी की टक्कर बाइक से होती है और बाइक किस प्रकार से टूटी फूटी पड़ी है। और ये तो आप सोच सकते हैं जब घर की बेटी जब लव मैरिज करती है तो परिवार पर क्या बीतती है। तो यही लड़की का परिवार है और जो पहले से एक तरह से ये सदमा तक झेल नहीं पाया था कि किस प्रकार से उनकी बेटी ने किस प्रकार से जो यहाँ से शादी की। उसके बाद क्या होता है कि उनकी जो बेटी है अपने घर वालों को फ़ोन करती है कि पापा मेरे को लेने आओ, तो उनके परिवार के सदस्य उनके पापा उसको घर पे ले आते हैं। और घर पे आने के बाद किस प्रकार से जो उसका ससुराल पक्ष के लोग हैं ज़बरदस्ती घर के अंदर आते हैं और यहाँ पर हमला वमला कर कर जो उनको ले जाते हैं। ये अभी रिसेंटली घटना है। यहाँ पर परिवार के सदस्य बैठे हुए हैं और देख सकते हैं भाई यहाँ पर सामान भी बिखरा पड़ा है। हमारे कैमरामैन आपको दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से सामान बिखरा पड़ा है और अंदर भी कुछ चीज़ें टूटी हुई पड़ी है। तो उससे पहले जो पूरा मामला क्या है इनसे जान लेता हूँ, जो ये बताएंगे। यहाँ पर जो उनके परिवार के सदस्य मौजूद है, लड़की के पिताजी मौजूद हैं। हाँ जी नमस्कार जी, आप लड़की के पिताजी हो?
नमस्कार जी। हाँ जी।
तो ये आपने घटना क्या हुई, मामला क्या हुआ? पहले पहले तो कल की बात बताइए, कल क्या हुआ था?
कल ये था जी, संदीप कुमार और उसका बहनोई सुधीर कुमार बनावाड़ा से पंद्रह बीस बंदों के साथ आया, चार गाड़ी लेके आया था और हमारे घर वालों को मारा पीटा और लड़की को उठा के ले गया और तोड़ फोड़ करके भी गया है।
हम्म हम्म
एक बाइक था पड़ोसी का, वो भी तोड़ के गया है।
तो हुआ क्या था, जैसे कि लड़की ने, अब आपके परिवार के सदस्य बताए, लड़की ने लव मैरिज की थी तीन या चार महीने पहले, लेकिन अभी जो घर में रह रही थी वो अपनी रजामंदी से रह रही थी।
हाँ हाँ जी,
क्या चाहिए, कई बार क्या होता है कि भाई माँ बाप कई बार ज़बरदस्ती भी करते हैं।
बिल्कुल अपनी रजामंदी से थी।
हम्म कितने कितने महीने से वो मतलब
और ये लगभग हमारे पास थी, दिवाली से आई हुई थी, दिवाली के दिन आई थी ये।
अच्छा मतलब दो महीने हो गए, डेढ़ महीने कितने?
ये अपना लगभग बारह ग्यारह को शादी लगभग हुई थी अपना सितंबर में, नौ दस ग्यारह सितंबर के आसपास,
और ये शादी कब हुई थी? अच्छा अच्छा, मतलब शादी को कितने महीने हो, टोटल छः महीने हो गए थे?
लगभग तीन महीने हो गए।
तीन महीने शादी हो गए, तो मतलब शादी के पंद्रह बीस दिन बाद आपके घर वापस आ गई थी।
हाँ जी।
तो इसी के बाद तो भाई लड़की ने वापस आना पड़ा।
वो बोले भी मेरा यहाँ मन नहीं लग रहा और मुझे यहाँ थोड़ा तंग किया जा रहा है, तो आप मैं आकर ले जाओ।
हम्म हम्म हम्म
मैं घर पे था नहीं, तो मेरे बाबूजी और मेरे अपनी बहन आई हुई थी और एक हमारे जीजा जी हैं, वो उनको लाने गए थे और वो उसको ले आए।
हम्म हम्म अच्छा, ले आई उसने रजामंदी तय।
हाँ जी। उसके बाद उसको उसी दिन हमने एडमिट करवाया था, उसकी तबीयत ख़राब थी।
हम्म हम्म
तो उसको हमने करवाया था हिसार सेवक सभा में और साथ में उसका थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब था तो उसमें मतलब हिसार से ट्रीटमेंट चलवाया उसका अपना ये था डूडी हॉस्पिटल से। अभी उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, महीने का ट्रीटमेंट और था।
तो फिर ये कल कैसी ज़बरदस्ती देखने को मिली? तो ये ये क्या मसला है? कल का क्या मसला भाई? कल कैसे कैसे आ गए बिना पूछे आपसे, बिना बात किए, क्या मसला ये?
ये हाँ जी, नहीं कोई बात नहीं की और हम आराम से बैठे हुए थे।
हम्म।
हम सारे मतलब मेरी बहन थी, मेरी वाइफ थी और मेरी माँ थी, मैं था और एक मेरे जीजा थे और मेरे बाबूजी थे। आराम से मतलब हम बातें कर रहे थे, इतने में वो आए और मारना पीटना शुरू कर दिया।
तो चलिए सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ घर के सदस्य, बाकी बातचीत मैं बाद में करूँगा। और आप देख सकते हैं कितने किस प्रकार से जो है यहाँ पर जो है घर की महिलाएं हैं जिनको नुकसान, जिनको चोट पहुंचाई गई है। सबसे पहले तो ये तो भाई कानून का उल्लंघन है, किसी घर में बिना परमिशन के आप नहीं जा सकते हैं, चाहे वो कोई रिश्तेदार हो, चाहे भाई हो, चाहे आस पड़ोस हो, बिना परमिशन के आप किसी घर में नहीं जा सकते, चाहे आपका कोई भी रिश्ता हो। तो बिना परमिशन के ये लोग घर में आते हैं, बिना बातचीत किए, बिना इन्फॉर्मेशन दिए। और किस प्रकार के जो परिवार के सदस्य यहाँ पर जो है मौजूद है, यानी ये जो है जो है लड़की जो मैं आपको बता रहा हूँ उसकी बुआ जी, बुआ जी ना आप, ये बुआ जी है और ये उनकी माता जी है और ये दादी जी है। बैठे किस प्रकार से भाई जो इस सदमे से बाहर नहीं निकले तो ऊपर से दूसरी घटना हो जाती है। जो परिवार जो क्या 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 हुआ ये देखिए भाई किस प्रकार से मारने की कोशिश भी की गई है भाई, ये देख सकते हैं भाई। और ये लड़की की दादी जी है।
ये यहाँ से सिर फोड़ा हुआ है।
तो कल मतलब वो जैसे कैसे एकदम से घुस गए भाई आपसे कोई बिना हम्म
कोई मान तो पतो ही कोनी कोई बात को मैं तो अब बैठे भी यहीं बैठे बना आगे मेरे फांसी को फंदो घालियो है।
हम्म
एक आदमी मेरे तेजदार तेज हथियारों वार करी है।
हम्म हम्म
फिर दो आदमी मैंने दबोची है। घरे सारो सामान तोड़ फोड़ करी है बूढ़ा बडेरा सारा तंग करे है।
हम्म।
फिर लड़की ने उठा के ले गया कान
तो काटी है।
तो ये जो कई बार क्या होता है, जो ये आपके साथ शादी की घटना हुई थी छः महीने पहले, तो शादी से कोई एतराज़ था अपना भाई, क्या था, क्या सिस्टम था?
ना जी ना जी कोई एतराज़ कोनी है ना मन कोई बात को पतो।
हम्म
जद मन पतो लाग तो मैं कोई बात कोनी कर ली लड़की फिर लड़की फ़ोन करियो तो मैं ले आया रजामंदी।
हम्म।
लड़की बोली फिर लड़का ने पीछे हमारे पर अपहरण का केस लगाया बोली माँ बाप अपहरण कर ले गया।
आपकी लड़की दो महीने से आपके पास रह रही थी, कै- कैसे वे तंग कर रहे थे लड़की को, वो बताओ। कुछ बातें आई होगी निकल के सामने, कुछ पता चला होगा भाई लड़की परेशान होगी भाई, आपने क्या मेंटली संतुलन दवाइयाँ चल रही थी इसकी।
लड़की तो एक दवाइयाँ चल रही जी अब भी न डरा रखी है कोई मान ले बात हूँ भाई के चीज़ डरा रखी है भाई तेरी कोई वीडियो बना रखी है हमें यहाँ मान ले इसी बातें करे बाकी।
हम्म हम्म हम्म
और मेरे सारा परिवार ने फ़ोन करके धमकी देवे समेत मेरा ननद ननदोइया है वहाँ ताई भी मान ले जिया सतपाल जी है खाबड़ो आन भी धमकी मिले है। क्यों देवे के मतलब की बात हुई? अगर मैं रजामंदी लिया है तो रजामंदी के लिए जा कौन सका?
चलिए मैं जो है लड़की के पिता और दादाजी से बातचीत करूँगा। आपने दिखा दिया किस प्रकार से यहाँ पे महिलाओं को चोट पहुंचाई गई है, जो है दादी को भी चोट चाट लगी है। हाँ दादी, आपका क्या लेके होया कुछ भाई कल आप भी चोट चाट लगी?
मने धक्का धक्का मारा मैं बूढ़ी लुगाई हूँ मेरे लगी पड़
हम्म
ये और कहे बोले पुलिस कार्रवाई करोगा तो बोले थारे कच्चा बच्चा ने बंदार दूँगा मैं छोड़ू को नहीं एक
गई।
हम्म।
आदमी ने जीवन दो।
तो देख सकते हैं भाई साफ साफ यहाँ पर जो है घर के अंदर घुस के एक जोर जबरदस्ती। और तो अभी बुआ जी से भी पूछ लेता हूँ कि, कि आखिर बुआ जी ने क्या किस प्रकार से घटनाक्रम हुआ, तो उस वक्त जब आप क्या कर रहे थे घर में, कब कि, किस समय घटना है ये?
वो कल साढ़े चार बजे सी की घटना है वो।
हम्म
तो हम तो घर पर बैठे हुए थे, वैसे ही हमारा काम कर रहे थे।
हम्म
वो तीन चार गाड़ियों में बंदे लेकर आया और हम पर वार कर आते ही वार करने लगा।
हम्म हम्म
पहले हम पे वार किया, फिर हम हमारी लड़की को उठा कर ले गया वो, और हमको धमकी भी देकर गया, अगर थाने में गए तो सबको मार दूंगा।
हम्म हम्म।
उसका नाम संदीप है।
मतलब आपसे भी कोई नाराजगी थी क्या, कोई क्या सुनी हो रही थी कि उनके लिए?
नहीं जी, पहले पहले तो कोई कहा सुनी नहीं थी। वो हम वो लड़की को तंग करने लगे। लड़की ने मुझे फ़ोन किया, बुआ जी मुझे आकर ले जाओ। मैं मैं उसे जाकर लेके आई। उसके बाद उसने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई कि अपहरण करके ले गए।
हम्म
उसके बाद लड़की ने अपना बयान दिया, भी मैं तो अपनी मर्जी से आई हूँ।
हम्म।
उसके बाद वो हमें मतलब धमकियाँ देने लगा उसके बाद से।
चलो ये तो जैसे कि बुआ जी ने बताया भाई, थोड़ी सी शॉर्ट में डिटेल में आपको बताता हूँ। होता क्या है कि छः महीने पहले जो इन- जिनके पिता थे, इनकी लड़की जो है शादी कर लेती है, कोर्ट मैरिज कर लेती है उसके तीन महीने पहले, हाँ तीन महीने पहले। और होता क्या है कि उसके कुछ ही दिनों बाद में, पंद्रह बीस दिनों बाद में होता क्या है कि लड़की वहाँ से परेशान हो जाती है, घर वाले बुआ जी को फ़ोन करती है, बुआ जी उसको अपने घर पे ले आती है। तो उसके बाद क्या करते हैं कि उसके ससुराल वाले अपहरण का एक मामला दर्ज करवा देते हैं, जिसको लेकर लड़की ने बयानबाजी भी थाने के अंदर दी है कि भैया अपहरण का केस नहीं है, भाई लड़की के घर वालों को ही फंसाने की कोशिश होती है। और अब होता है क्या है भाई, वो वहाँ पर अगर दाल नहीं गलती है तो ज़बरदस्ती घर में घुस के मारकूट करके अब लेके चले जाते हैं। बाकी डिटेल अब ये बताएंगे थोड़ा सा। तो अभी मामले को पूरी और कुछ डिटेल इनके पिताजी से मैं ले लेता हूँ कि आखिर ऐसा क्या हुआ, क्योंकि कुछ डिटेल हिस्ट्री में जाते हैं, कैसे वो संपर्क में है, कौन है, कहाँ से है, थोड़ा उनके बारे में थोड़ा जानकारी दीजिए, कहाँ से वो आए थे, कितने बंदे उनके साथ में थे, क्या क्या हुआ था कल का घटना।
ये जी सबसे पहले तो लड़का है वो है मेरी जो सिस्टर ब्याह रखी है हमारी जोधपुरिया में, तो उसकी बुएर सासू का लड़का है वो।
हम्म अच्छा अच्छा।
तो आना जाना था, तो लड़की को पता नहीं वहाँ कैसे कैसे संपर्क में कैसे नहीं आई वो मैं मुझे पता नहीं।
हम्म हम्म। चलो संपर्क में आ गई, कैसे आ गई, चलो। हम्म हम्म
उन्होंने फिर शादी कर ली, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म
शादी करने के बाद हमने उनको कुछ नहीं कहा, ना उनके पास कभी कॉल किया, ना कभी कोई मैसेज किया, ना कभी उनके घर गए।
हाँ भाई कर लिया तो कर लिया भाई, ठीक है भाई।
हाँ कर लिया, कोई बात नहीं।
हम्म
हमने उनको यही बोला कि भाई आपने ये क्यों किया, आप घर पे बैठते आराम से करते, भाई समाज में बदनामी नहीं होती।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके बाद लड़के ने पंद्रह बीस दिन बाद, दो महीने बाद लगभग कॉल किया घर पे, उस दिन मैं था नहीं।
हम्म
कॉल करने के बाद उसने कहा कि भी आप मुझे यहाँ से ले जाओ, मुझे दिक्कत है यहाँ पे।
हम्म
तो मैंने अपनी बहन उषा और मेरे जीजा सतपाल खाबड़ा से हैं और अपने पापा को भेज दिया।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ भी उसने जाने गया ना तो उसने मारपीट की।
हम्म
तो उस समय हमने कुछ नहीं कहा, हम लड़की को ले ट्रीटमेंट करवाया उसका।
हम्म
उसके बाद उसने मतलब पीएस भट्टूकला में उसने अपहरण का दर्ज करवाया हम पर।
हम्म
पीस ने इनके बयान लिए, लड़के ने बयान दे दिए कि भी मैं अपनी मर्जी से आई हूँ, दवाई ले रही हूँ, मैं अभी मौके पे कहीं नहीं जाऊँगी।
हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद महिला थाना फतेहाबाद में भी करवाया, वो भी बयान वहीं थे। कल हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ जी हाँ जी
मतलब आप लड़की लेके आ गए भाई, आप ही केस कर दिया भाई, अपहरण करके ले गए, मैं जबरदस्ती ले गए लड़की ने। अच्छा अच्छा, वो मामला अपना सुलटाया था कि भी यह घटना होगी।
हाँ जी।
हम्म
तो हमें इस चीज़ का कोई डाउट नहीं था। कल हम बैठे थे, मैं बैठा था, मेरी मम्मी बैठी थी और लड़की की मम्मी बैठी थी और मेरी बहन बैठी थी, पिता बैठे थे और एक मेरे जीजा सतपाल जो साथ थे वो बैठे थे।
हम्म
तो अचानक से चार पांच गाड़ियाँ आई, पंद्रह बीस बंदे उतरे, उसमें एक संदीप आगे था और उस एक उसके मामा का जमाई था जो बनावाला गांव से है, सिरसा से।
हम्म अच्छा अच्छा।
तो उन्होंने तो सीधे वो अंदर पर चले गए और जो साथ में थे वो मतलब मारा पीटी करने लगे।
हम्म
तो हमने इनको छुटाया और उसके बाद वो मतलब उसको लड़की को भी पाँच सात उसको मतलब मारे हैं और उसको लेके गए हैं, उठा के लेके गए हैं।
हम्म। मतलब कह, कहने का मतलब भाई लड़के की मर्जी के खिलाफ जबरदस्ती आपका घर में घुसे बिना परमिशन के, भाई ना पूछे ना फोन करे, भाई प्यार प्रेम तले जा तो भाई सोचा विचार करा रहा है, आई बात थी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं थी हमें।
हम्म। तो आखिर जो है आपने कुछ बातें बताई, लड़के की इसमें क्या रजामंदी है, लड़की आखिर चाहती क्या है? आपने कभी मार थी उसमें वो क्या चक्कर हो गया, वो सिस्टम बताओ थोड़ा।
वो पता नहीं वहाँ उसको क्या प्रॉब्लम हुई क्या नहीं हुई, उसको मतलब वहाँ दिक्कत थी, बीमार हो गई थी वो, तो इसलिए उसने फ़ोन कर दिया अभी आप मुझे आके ले जाओ।
हम्म हम्म हम्म
तो हम उसको ले आए और उसी दिन जिस दिन लाए हैं ना उसी दिन शाम को उसको हमने एडमिट करवाया है।
हम्म हम्म
छः सात दिन मतलब उसको। तो लड़की को जिस समय हम लाए थे ना उस समय उसको एक तो डेंगू बुखार था और उसको टाइफाइड था और थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब भी थी वो, पता नहीं उसको टॉर्चर किया गया या नहीं किया गया, वो वो जानती है, हमें बताया नहीं।
हम्म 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 मतलब बीमार हो गई, इलाज कौन करवा सके उसका, सीधी बात यह है भाई।
हाँ हाँ, उसका इलाज नहीं करवाया उन्होंने।
पिता का दिल तो फिर भी मान जा भाई, जो भी करे हो, लेकिन भाई अपना अपनी बेटी है, सोच समझ के लिए आए।
हाँ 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 जी हाँ जी।
चलिए मैं कुछ दादाजी से और पूछ लेता हूँ, कुछ जो है कहना चाहते हैं तो। अभी जो हमारे पास लड़के के दादाजी मौजूद है, देखेंगे। दादाजी जो घटना हो गई बात तो होगी सो होगी, तो इस आपके कहोगे इस मामला में भाई सुनने में आया है भाई आप आपका आप फोन फान जो है आप अटेंड करते, लड़की बेटी ने क्या बात कही थी?
ये ये ऐसे है जी कि लड़की ने दिवाली से पहली रात हमारे पास फ़ोन किया कि भाई हमारे मेरे को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, मेरे दिमाग में खराबी आ रही है और मेरे को आप या तो ले जाओ और नहीं तो मैं यहाँ से भागती हूँ।
हम्म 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 हम्म
जब मैंने ये बोला कि भाग के हमारी बेइज्जती मत कराओ, मैं आ जाऊँगा।
हम्म हम्म
फिर बोला तुम एकले आ जाना, बाबा कहते हैं वो, मैं दादा लगता हूँ, बाबा कहते हैं आजकल टाबर, तो बाबा थे आ जाओ।
हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा भाई मैं अकेला नहीं आऊँगा और ना उनके घर बढ़ूँगा, मैं घर के आगे सड़क पर खड़ा होके और फ़ोन कर दूंगा, आप बाहर आ जाइए, मैं बाहर से बिठा लाऊंगा।
हम्म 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 हम्म
तब मैं और उसकी बुआ और उसके फूफे ये गए वहाँ, उन्होंने मारपीट भी की हमारे साथ, कपड़े भी पाड़े हैं, नहीं इसकी बुआ के कपड़ा पाटिया पड़े, अभी भी पाटिया पड़े है।
हम्म
और अब जो काल जो घटना हुई, मैं इस यहाँ बैठा था, ये उधर जो जा बिजन खातर मशीन में जो जा गलन लग रहे थे। पहल पोत मेरे पर ये चिलम फूटी पड़ी है, ये मेरी कली फेंक के मेरे पहल पोत मारी है, पहल पोत मेरे पर वार किया है। और उसके बाद में वो गया, लड़की बैठी थी कमरे के अंदर और वो उस कमरे से खींच के उस लड़की को काटने लगे। तो लड़की ने ये कहा कि कोई बचाओ मेरे को, मैं नहीं जाती, कोई बचाओ मेरे को, मैं नहीं जाती। तो जब ये इसकी बुआ और इसकी मम्मी गई है, इनके फिर राड़े मारी है। फिर मैं गया हूँ, मेरे को कमरे के भीतर रोड़ने की कोशिश की, लेकिन मैं रुड़िया नहीं, रुड़िया नहीं, मैं कोशिश की है, खूब की है। फिर उन्होंने अंधाधुंध इन पर वो मारी है राड़े। ये बात थी जी कल की।
तो जैसे कि देख सकते हैं भाई दादाजी ने बताया साफ साफ, मैं पहले बता दूं साफ साफ ये मामला जो है घर में घुसने का है, जान से मारने का है, चाहे लड़की की इसमें मर्जी हो जाने की या ना हो। और अधिक जानकारी से जो है कई बार इस मामले को लेकर आप क्या, कई बार क्या होता है कि भाई समाज में हो जाए भाई, कई बार लड़के वाला दोष दे भाई, लड़की वाले बर्दाश्त कौन कर पाओ इस चीज़ ने, कई बार इस चीज़ ने लेके क्या कहोगे भाई?
ये ऐसी है जी,
चलो कई बार क्या भाई करके घर के आप इस तरह काम कर लिया तो आप घर में भी कौन घुसने दे भाई छोरी ने भाई हमारा नाम की तुमर गई, चलो आपका दिल पिघलिया, आपने उस पर घर पर लेके आए भाई, छोरी ने फोन कर दिया भाई आपका दिल समझ गया भाई ले आवा कोई नहीं अपनी बेटी है, तो आप इस चीज़ ने क्या कहोगे, समाज ने क्या संदेश देना चाहोगे?
ऐसा ऐसा है जी, मैं समाज से बेटियों को हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि अगर ऐसा, पहली बात तो अपने माँ बाप से आगे जाके काम कोई करे ना, अगर उनको अपनी मर्ज़ी से करना है तो कम से कम अपनी कास्ट देखे, अपने मुकाबले का देखे और ये देखे कि वो क्रिमिनल ना हो।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद अपने माँ बाप को बताए, अगर माने तो ठीक, ना माने तो अपना कर ले, लेकिन इस तरह से मतलब करे।
हम्म भाई घर वाला तो मसूरा करना जरूरी है भाई, ऐसे काम करने भाई रोक रोक कौन सके कि ना रोक तो कोई सके कौन भाई, वो तो बताओगे तो भी कोई रोक सके, ना बताओ तो भी कोई रोक सके।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, नहीं नहीं जी, कोई नहीं रोक सकता। हाँ जी, हाँ जी, इसमें ये होता है कि अगर लड़की बराबर वाला देखता है, अपनी कास्ट में देखती है, बराबर का देखती है, तो मैं समझता हूँ कि पेरेंट्स मतलब उस चीज़ को समझेंगे तो वो उसको वहीं भेज देंगे।
हम्म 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 हम्म
ये ऐसा नहीं होता कि भी सभी माँ बाप दोषी हों या सभी बच्चे दोषी हों।
हम्म। तो भाई साहब इसमें क्या है, जैसे कि उन्होंने बताया कि भाई जो लड़के की मानसिक संतुलन वहाँ पर ठीक है भाई, घर पे जाके क्या पता क्या लगा हो कैसा हो। और दूसरी बड़ी बात है इस, इस मामले में चाहे लड़के की मर्जी हो चाहे ना हो, कई बार कह देते हैं भाई लड़की बदल जे, कई बार आके भाई भाई घर के बका दे या कुछ और कुछ कह दे, या लड़की का ससुराल में रहने का जिक्र या घर रहने का जिक्र, बात तो एक अलग बात है। लेकिन दूसरी बात है भाई घर में घुस के किसी परिवार पर हमला करना, जान से मारना, जिस प्रकार से आपने सारी तस्वीरें मैंने दिखाई है, तो ये एक अलग पहलू है। तो कानून की दृष्टि में क्या है, इस मामले पे उचित कार्रवाई होनी चाहिए। वो एक अलग पहलू है कि लड़के ने शादी कर ली भाई, टड़का ने इनका घर बसा ना बसा या माँ बाप रखा ना रखा, वह एक अलग बात है। लेकिन घर में घुसकर जिस प्रकार से जो ये घटना हुई है ये एक अलग चीज़ है। इस मामले पर लेकर कानून को कार्रवाई करनी चाहिए। और इस बारे में हमारे दर्शक जो है क्या कहना चाहेंगे, कमेंट कर सकते हैं। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, जुड़े रहिएगा।